आप सबको नमस्टा वैसे मेरा बड़ा पुरिय कारकम है लेकिन कुरोना के कारण बीच में मैं आप नसक साथकों को मिन नहीं पाया तो मेरे लिए आज का करकम जड़ा विशेश खुशी का है क्योंकि एक लंबे अंतराल के बाद आप सबसे मिनने का मोका मिलगा है मुझे नहीं लगता है कि परिक्षा का आप लोगों को कोई टेंशन होगा मैं सही हूँ न मैं सही हूँ न आप लोगों को टेंशन नहीं होगा अगर टेंशन होगा तो आपके मापता पिता को होगा क्या करेगा सच में बताईए किसको टेंशन है आपको क्या आपके परिवार वालों को जिनको खुद को टेंशन है वो हाग उपर करे अच्छा अभी भी लोग है अच्छा और जिनका पक्का भी स्वास है कि मम्मी पपा को टेंशन है वो कौन को है ज़्यादा लोग होई है कल गिकरम समद नव वर्ष शुरू हो रहा है और वैसे ये अप्विल महिना हमारे देश में अनेक त्योहवारों से भरा रहता है बेरी आने वाले सभी त्योहवारों के लिए आप सब को बहुत वा शुब कामणा है लेकिन त्योहारों के बीच में एक्जाम भी होती है और इसलिए त्योहारों का मज़ा नहीं ले पाते हैं लेकिन अगर एक्जाम को ही त्योहार बना दे तो फिर यो त्योहार में कई रंग भर जाते हैं और इसलिए आज का हमारा कारगम हम अमारे एक्जाम्ट में त्योहार का वातावन कैसे बनाए उसको रंगों से कैसे भर दे उमंग उत्सा के साथ हम परिख्या के लिए कैसे प्रस्थान करे इनी बातों को लेकर के हम चर्चा करेंगे कई साथियों ने बहुत सारे सवाल मुझे भेजे भी है कुछ लोगों ने मुझे आडियो मेसेज भी भेजा है कुछ लोगों ने वीडियो मेसेज भेजा है मीडिया के साथियों ने भी इस्थान-थान पर विद्यार्शनों से बाते करके कई समाल निकाले हैं लेकिन समय सिमा में जीतना कर सकता हूं उतना जरूर करूँगा लेकिन मैं इस बार एक नया साहस करने वाला हूँ बस क्योंकि पिछले पांच बार का अनुभव है कि बाद में कुछ लोगों की सिकायत रहती हैं कि मेरी बात रहे जहीं मेरी बात नहीं आई वगए तो मैं एक काम करूँगा इस बार कि आज जीतना हो सकता है समय की सीमा में हम बाते करेंगे लेकिन बाद में आपके जो सवाल है उसको मैं अगर समय मिला तो वीडियो के माध्यम से कभी प्रवास करते समय मेरे पास मोका होगा तो आडियो के माध्यम से या तो फिर रिटन टैक्स के रूप में मैं नमो एप पर सारे चर्चा को फिर से एक बार आपके सामने जो चीजे यहां छूट गई है उसको रखूंगा ताकि आप नमो एप पर जा करके अब उसमें भी इसमार एक नया प्रहुक किया है माइक्रो साइट बनाई है तो वहाँ पर भी जा करके आप इसका लाब उठा सकते हैं तो आईए हम कारिकम प्रारम करते हैं सबसे पहले कौन है थांक यू ओनरिबल प्राइम मिनिस्टर सर्व माननिय प्रधान मंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्यान वर्धक उद्बोधन सदैव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके व्रिहद अनुभव एवं ज्यान पूर्ण मार्ड दर्शन की हम सब उच्षुक्ता से प्रतीक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशरवाद एवं अनुमती से हम इस कारक्रम का शुभारम करना चाहते हैं धन्यवाद मानेवर माननिय प्रधान मंत्री जी भारत की राजथानी एपेहसिक नगरी बिल्ली के विवेकानन स्कूल की कक्षा बारवी की चात्रा खुशी जैन आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं खुशी कृप्या अपना प्रश्न पूछिए यह अच्छी बात है खुशी से सुरू हो रहा है और हम भी चाहते हैं कि परिशा पूरी होने तक खुशी ही खुशी रहे मानने प्रदानमंद्री महोदे नमस्कार मेरा नाम खुशी जैन है मैं कक्षा बारवी विवेकानन स्कूल आनन्द विहार दिल्ली की चात्रा हूँ मानेवर मेरा प्रश्न है जब हम घबराहट की स्थिती में होते हैं तो परिक्षा के समय हम तैयारी कैसे करें मानेवर साहित्रिक परंपरा के परिपेक्ष में अत्यंत सम्रिद्ध प्रदेश 36 गड़ के बिलासपुर के कक्षा बारवी के चात्र एश्रीधर शर्मा कुछ इसी तरह की समस्या से जूज रहे हैं वह उच्सुक है प्रधान मंत्री जी के समक्ष अपनी बात रखने को श्रीधर कृपया अपना प्रश्ण पूछिए नमस्कार मारणिय प्रधान मंत्री महदय मैं एश्रीधर शर्मा दक्षिनपूर्व मध्यरेल में उच्चितर माध्य में क्विद्याले नमबर वन बिलासपूर 36 गड़ के कक्षा बारवी आर्ट्स का चात्र हूँ महदय मेरे प्रश्ण कुछ इस प्रकार है मैं परिक्षा संबंधी तनाव से कैसे निप्टूं अगर मेरे अंक अच्छे नहीं आए तो क्या होगा अगर मुझे अपेक्षित अंक प्राप्त नहीं हुए तो क्या होगा और अन्ततहा, अगर मेरे ग्रेड अच्छे नहीं आए, तो मैं अपने परिवार की निराशा से कैसे निप्टूँ? धन्यवाद श्रीधर, from the land where the Sabarmati संथ Mahatma Gandhi जी started his Satyagraha movement, I invite Kenny Patel, a class 10th student of Vardodra, who earnestly seeks your guidance on similar challenges faced by her. Kenny, please ask your question. Greetings Prime Minister Sir, my name is Kenny Patel, I am from Freehouse High School, Vardodra Gujarat, from class 10th. My question is, how to overcome the stress of completing the whole syllabus with a proper revision to enhance our marks and results, and how to take proper sleep and rest during the examination time. Thank you Sir. Thank you Kenny. अपने प्रिधान मंत्री जी, खुशी, श्रीधर शर्मा, तथा कैनी पतेल, परिक्षा के तनाव से व्यतित हैं. उन्हें की तरह, देश भर से अनेग विद्व्यार्थियों ने, एक्जाम स्ट्रेस से संबंधित प्रश्न पूछे हैं. परिक्षा के तनाव से लगभख सभी विद्व्यार्थि प्रभावित होते हैं, और आपके मार्दर्शन के अभिलाशे हैं. माने ने प्रिधान मंत्री जी. एक साथ आप लोगों ने इतना सेवाल पूछ लिए हैं, कि ऐसा लग रहा है कि मुझे ही पैनिक से गुजरना पड़ेगा. देखिए, आपके मन में भाय क्यों होता है? ये प्रश्न मेरे मन में है. क्या आप पहली बार एक्जाम देने जा रहे हैं क्या? आप में से कोई नहीं है जो पहली बार एक्जाम देने जा रहा है. मतलब कि आपने बहुत सारी एक्जाम दे चुके हैं. और अब तो आप प्रकार से एक्जाम के इस दौर से आखरी छोर की दर पहुँच चुके हैं. इतना बड़ा समंदर पार करने के बाद किनारे पर दूबने का धर ये तो दिमाग में पैटता रही है. तो पहली बात है कि आप मन में एक बार तै कर लेजिए कि परिच्छा जीवन का एक सहज हिस्सा है. हमारी विकास यात्रा का छोटे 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 पढ़ाव है और उस पढ़ाव से हमें गुजरना हैं हम गुजर चुके हैं. जब इतनी बार हम एक्जाम दे चुके हैं, एक्जाम देते देते एक प्रकार से हम एक्जाम प्रूफ हो गए हैं. और जब ये विश्वास प्यादा हो जाता है, तो ये नहीं, आने वाली किसी भी एक्जाम के लिए, ये अनुभव अपने आप में आपकी ताकत बन जाते हैं. इसे, आपके इन अनुभव को, जिस प्रक्रिया से आप गुजरे हैं, उसको आप कतई, छोटा मत मानगें. क्या ये तो नहीं है कि, प्रिपेड्नेस में कमी है, कहने को हम कुछ कहते होंगे, लेकिन मन में रहता है, मेरा आपको सुझाव है. अब एक्जाम के बीच में समझ तो जादा है ये नहीं, इस बोच को जीना है, कि जो किया है, उसमें विश्वास भर करके आगे बढ़ना है, हो सकता है, एक दो चीज़े छुट गई होगी. एक चीज में थोड़ी जितनी महनत चाहिए नहीं हुई होगी, उसमें क्या है? लेकिन जो हुआ है, उसमें मेरा आत्म विश्वास भरपूर है, तो वो बाकी चीजों में भी ओवर कम कर जाता है. और इसलिए मेरा आपसे आग रहे हैं, कि आप इस प्रेशर में मत रहिए, पैनिक क्रियेट हो ऐसा वातावरन को पनपने ही मत दीजिए, जितनी सहच दिन चरियाक की रहती है, उतनी ही सहच दिन चरियाक में आप अपने आने वाले परिशा के समय को भी बिताईए. एक्स्ट्रा कम अधिक जोड़ना तोड़ना वो आपके पूरे स्वभाव से डिस्टमस पैड़ा करेगा, वो ये करता है तो चलो मैं भी ये करूँ, मेरा इदोत ऐसा करता है इसलो उसको अच्छे मार साते हैं, मैं भी वो करूँ, आप वो कुश मत कीजिए, जो आपने सु आप भरोसा है आपकर कि आप बहुत सरलता से, उमंग से, उत्साह से, एक फस्टिमल मूड में एक्जाम दे पाएंगे और सफल होके रहेंगे Thank you, Honorable Prime Minister Sir, for teaching us to accept exams as a natural experience to believe in ourselves. Honorable Prime Minister Sir, the next question comes from Mysuru in Karnataka, renowned for its heritage destinations and national parks. Tarun M.B., who is the class 11th student, here seeks a solution to his problem. Tarun, may we have your question please? Good morning Sir, I am Tarun M.B., studying in class 11th at Jowar Navadaya Vidyalaya, Mysuru Karnataka. I express my sincere gratitude in being given an opportunity to participate in the 5th edition of Parisha Pachasda, 2022. My question to our Honorable Prime Minister Sir, Narendra Modi Ji is, Sir, how can you see a student focused while studying online? Because there are so many distractions like YouTube, WhatsApp and other social media. It is very difficult to study online without disturbance. Sir, is there any solution for this? Thank you Sir. Thank you Tarun. Honorable Prime Minister Sir, Sahid Ali, a class 10 student of Silver Oak School Delhi Cantonment Board is eager to ask his question on a similar subject. Sahid, please ask your question. Thank you, Sahid. Honorable Sir, Kirtana Nair, a class 10 student from Thiruvananthapuram, Kerala, is plagued by the same problem and expects to receive guidance from you, Sir. Kirtana's question has been received from times now. Kirtana, please ask your question. Hi, I am Kirtana from class 10 in Chrysler School, Thiruvananthapuram, Kerala. As we all know, our classes have shifted online during the pandemic. There is so much distraction in our homes in the form of mobile, social media, etc. Sir, so my question is, how can we improve the learning through online classes? Thank you, Kirtana. Honorable Sir, online education has challenged not only students, but teachers too. Mr. Chandrachudeshwaran M., a teacher from Krishnagiri, seeks guidance and direction from you. Sir, please ask your question. Namaste, Honorable Prime Minister Sir. I am Chandrachudeshwaran from the Ashokalayan School, Osup, Tamil Nadu. My question is, as a teacher, conducting online teaching and learning has become a challenge. How best to face it, Sir? Dhaniawad Mahodai. Thank you, Sir. Honorable Prime Minister Sir, Tarun, Sahit, Kirtana and Chandrachudeshwaranthar, Sir, are all anxious about the online education has caused them to addicted to and distracted by social media during the last two years. Honorable Sir, from different parts of the country, we have received many similar questions. Out of those, these are the selected ones that sum up everyone's concerns. I request you to please guide them, Sir. In my mind, a question comes in my mind. अब मैं आपको हाथ ओपर ने कराऊंगा लेकिन आप सबज गए कि मैंने आपको पकड़ लिया है हाकिकत में दोश ओनलाइन या ओफलाइन इसका नहीं है आप अनुभव कही होगे क्लास में भी बहुत बार आपका शरीर क्लास्रूम में होगा आपकी आँखे टीचर की तरफ होगी लेकिन कान में एक भी बात नहीं जाती होगी क्योंकि आपका दिमाग कहीं और होगा कान को तो कोई दर्वाजा नहीं लगाया है कोई खिड़की नहीं लगाई लेकिन मन कहीं और है तो सुनना ही बंद हो जाता है रजिस्टर ही होता है जो चीजें आफ्लाइन होती है वही चीजें ओनलाइन भी होती है इसका मतलब है कि माध्यम समस्या नहीं है मन समस्या है माध्यम ओनलाइन हो या ओफ्लाइन अगर मेरा मन पूरी तरह उससे जुड़ा हुआ है उसमें डूबा हुआ है मेरा एक खोजी मन है जो उसमें की बारिक्यों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है तो आपके लिए ओनलाइन या ओफ्लाइन मैं नहीं मानता हूँ कि कोई फर्क पड़ सकता है और इसलिए हम जैसे युग बदलता है तो माध्यम भी बदलते रहते हैं अब पहले की जमाना में जो गुरुकुल चलते थे सदियों पहले सास्त्रवर्ष पहले तो बहां तो प्रिंटिंग पेपर भी नहीं थे तो उस समय कोई किताब भी नहीं थे तो ऐसे एक कंठस्थ जब चलता था तो उनकी स्रवन शक्ति इतनी तेज रहती थी कि सुनते थे और उसको कंठस्थ कर लेते थे और पीड़ी दर पीड़ी कान के द्वारा सिक करके बाद में यूग बदल गया प्रिंटेड मटरियल आ गया किताबे आने लगी तो लोगों ने उसमें ढाल दिया ये इवाल्यूशन लगातार चलता रहा है और यही तो मानव जीवन की विशेस्ता है तो वो इवाल्यूशन का एक हिस्सा है का आज हम डिजिटल गैजेट के माध्यम से नए टेकनोलोजिकल टूल के माध्यम से बड़ी आसानी से चीजों को प्राप्त कर सकते हैं और बड़े व्यापक रुप से प्राप्त कर सकते हैं इसे हमने एक उपर्चुनिटी माधना चाहिए हमने इसे समस्या नहीं मानना चाहिए लेकिन ये भी सही है कि कभी हमने एक कोशिस करनी चाहिए हम ऑनलाइन हमारी पढ़ाई को एक रिवार्ड के रूप में अपने टाइम टेमल में रख सकते हैं मुझे पक्का भी समस है कि मान लीजिए आपने आपके टीचर के द्वारा मिली हुई नोट्स और स्टांडर्ड मट्रियल कहीं आपको ओनलाइन अवैलेबल है दोनों को बराबर देखेंगे तो आप ही उसका वैलू एडिशन कर सकते हैं आप कहेंगा टीचर ने इतना बताया था मुझे इतना आज रहा था तेकिन यहाँ दो चीजे मुझे अच्छी मिल गई है अच्छे तरीके से मिल गई है मैं दोनों का जोड कर दूँगा तो वो आपकी ताकत बहुत बढ़ा देंगे ओनलाइन का दूसरा आप यह है आखिर कर सुच्छा का एक हिस्सा है गिनान अर्जन करना अब ओनलाइन और ओफलाइन का सिध्धान्त क्या पोसकता है मैं मानता हूँ ओनलाइन पाने के लिए है ओफलाइन बनने के लिए है मुझे कितना ग्यान पाना है कितना अर्जित करना है मैं ओनलाइन जाकर के दुनिया के जिस छोर से जो भी अवेलिबल है मैं अपने मोबाइल फोन पर या अपने आईपैड पर ले आऊंगा इसको मैं अंगिल करना है और ओफलाइन जो मैंने वहाँ पाया है उसको पनफ नेकला है मैं अवसर दूँगा मैं ओफलाइन उस जो चीजों को मैं आप मान लीजिए यहाँ साउथ इंडिया के साथियों ने मुझे पूछा आखिर में बढ़ा कम करते हुए बात हुई टीचर महोदे ने पूछा तो मैं यह कहूंगा कि मां आउनलाइन आपने डोसा कैसे बनता है कौन से इंग्रेडियर होते है सब देख कर लिया देखि पेट भरेगा क्या बढ़िया से बढ़िया डोसा आपने कॉम्पूटर पर बना दिया सारे इंग्रेडियन कर लिया पेट भरेगा क्या लेकिन वह ग्यान अगर आपने कोशिश की और डोसा बना दिया तो पेट भरेगा और नहीं भरेगा तो online online को आपका आधार मजबूत करने के लिए उप्योग करें आपको offline में उसको जाकर के जीवन में साकार करना है शिक्षा का भी SI है पहले आपकी जो किताब है वो आपकी जो teacher है वो आपका जो surroundings है वो बहुत सीमित साधन थे ज्ञान प्राप्त करने के आज असिमीत समसाधन है इसलिए आप अपने आपको कितना व्यापक कर सकते हैं खुद का विस्तार कितना कर सकते हैं उतनी ही चीजें आप उसको एड़ अड़ परते जाएंगे और इसलिए ओन लाइन को एक आउसर समझी है लेकिन इधर उधर भटक करके काम करते हैं तो फिर टूल भी अवेलेवल है आपने देखा होगा आपके हर गैजेट में टूल है जो आपको इंस्ट्रक्शन देते हैं वार्निंग देते हैं ये करो ये मत करो अब रुख जाओ थोड़े देर आराम करो अब 15 मिट के बाद फिर आना है तो वो 15 मिट के बाद आएंगे आप इस टूल का उप्योग करके अपने आपको डिसिप्लीन में ला सकते हो और मैंने देखा एक बहुत सारी बच्चे होते हैं जो ओन लाइन इन टूल्स का बैक्से मुप्योग करते हैं अपने आपको रिष्ट्रिक करते हैं दूसरा जीवन में खुद से भी जुड़ना ये भी उतना इं महत्व है जीतना हाइपड के अंदर गुषने में आनद आता है मोबाइल फॉन के अंदर गुषने में आनद होता है उससे हजारों गुणा आनद अपने भीतर गुषने का भी होता है तो दिन भर में कुछ पल ऐसे निकालिए कि जब आप ओनलाइन भी नहीं होंगे, ओफ लाइन होंगे, इनर लाइन होंगे, जितना अंदर जाएंगे, आप अपनी उर्जा को अनुभव करेंगे, अगर इन चीजों को कर लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता है, यह सारे संकत आपके लिए कठनाई प्रदा करेंगे. प्रदान मंत्री जी, आपने हमें मूलमंत्र दिया कि, जब हम एकाग्रमन होकर अपनी पढ़ाई करें, तो सफलता हमें अवश्य मिलेगी, धन्यवाद महोदे. मानेने प्रदान मंत्री जी, वैदिक सभिता और सिंदु घाटी सभिता के मुख्य निवासिस्थान पानिपत हर्याना से सुश्री सुमन रानी जोकी एक सिक्षिका है, आपके शमक्स अपना प्रश्न रखना चाती है. सुश्री सुमन रानी मैम, क्रिप्य अपना प्रश्न पूछिए. सुश्री सुमन रखना प्रश्न प्रश्न पूछिए. इन पार्टिकुलर एंड सुसाइटी इन जेनरल एंड पेफ वे फॉर नया भारत. थैंक यू सर्. श्रद्य प्रधानमंत्री जी, नई सिक्ष्यानीती को ध्यान में रखते हुए इस तरह के कई और भी सवाल देश भर से प्राप्त हुए हैं. जिन में विद्यार्थियों ने यह अभी व्यक्त किया है कि हमारी रूची कुछ और होती है, हम विशे कोई और पर रहे होते हैं. ऐसी स्थिती में क्या करें? क्रिपिया मार्ग दर्शन कर कृतार्थ करें. जो राब गंभीर प्रकर का सवाल पूछा है और इतने कम समय में उसका पूरा विस्तार से जवाब देना भी कठीन है. पहली बाब को है यह न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बज़ा हम यह कहें, यह नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, NEP. कुछ लोग N को new कहते हैं, एक्चुलिए यह नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, और मुझे अच्छा लगा कि आपने पुछा, शायद दुनिया में शिख्षा की निती निधारन में इतने लोगों का involvement हुआ होगा, इतने स्तर पर हुआ होगा, यह अपने आप में शायद एक बहुत बड़ा world record है, 2014 से जब मुझे इस कायरे के लिए आप समने पसंद किया, तो शुरुआज से इस काम पर हम लगे थे, करिब 6-7 साल तक बहुत brainstorming हुआ, हर स्तर पर हुआ, गाउं के सिक्षकों के बीच हुआ, गाउं के स्टूड़न्स के बीच हुआ, सेहर के सिक्षकों के बीच हुआ, सेहर के स्टूड़न्स के बीच हुआ, बॉय्स स्टूड़न्स ने कहा, गर्स स्टूड़न्स ने कहा, दूर सुदूर पहाड़ों में, जंगलों में यहने एक प्रकार से हिंदुस्तान के हर कौने में सालों तक इस विशे पर ब्रेंच्टार्मिक हुआ उस सब के जीस तयाद किये गए और देश के बहुती अच्छे विद्वान और वो भी आज के युक को ध्यान में रखते हुए जो लोग साइन्स और टेकनलोजी से जुड़े हुए थे ऐसे लोगों के नेत्रतों में इसकी विशत चर्चाय हुई उसमें से एक डाप तयार हुआ है उस डाप को फिर लोगों के बीच में भेजा गया और पंद्रा बीस लाख इन्पूट्स आये यानि इतना बड़ा एक्सराइज इतनी व्यापक एक्सराइज उसके बाद एजुकेशन पॉलिसी आई है और ये एजुकेशन पॉलिसी को मैंने देखा है कि पुलिटिकल पार्टी सरकार कुछ भी करें तो कहीं गहीं से तो विरोत का स्वर कुछ न कुछ तो हर कोई मोका ढूनता रहता है लेकिन आप मेरे लिए खुशी की बाद है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का हिंदुस्तान के हर तपके में पूर जो स्वागत हुआ है और इसलिए इस काम को करने वाले सब अभिनंदन के अधिकार ये लाखों लोग है जिन्हों ने इसको बनाया है ये सरकार ने नहीं बनाया है देश के नागरिकों ने बनाया है देश के विद्यार्थों ने बनाया है देश के टीचर्स ने बनाया है और देश के भविश्य के लिए बनाया है अब एक छोटा सा विश्य है पहले हमारी हाँ खेल कुद एक्स्ट्रा एक्टिविटी माना जागा था आपको जो पाँटवी, छटवी, साथवी में पढ़े होंगे उनको पता होगा अब इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में वो सिक्षा का हिस्सा बना दिया गया है याने एक खेल कुद खेलना खिलने के लिए बहुत अनिवारी होता है बिना खेले कोई खिल नहीं सकता अगर आप खिलना चाहते हैं खिलना चाहते हैं तो खेल जीवन में बहुत जरूरी है टीम स्पिरिट आता है साहस आता है अपने प्रतिश पर्धी को समझने की ताकत आती है ये सारे किताबों में से जो सिखते हैं खेल के मादान में आसानी से सिख सकते हैं लेकिन वह पहले हमारी सिख्षा बेवस्ता से बहार था एक्स्टा एक्टिविटी था उसको प्रतिश्टा दी अब आप देखते हैं कि परिवरतान आने वाला है और इन दिनों खेल कुद में जो रुची बढ़ रही है तो उसको एक प्रतिश्टा मिलिए फर्क मैं ऐसी चीज बता रहा हूँ कि जो आपको धान में आए कहने के लिए तो मेरे पास बहुत सारी चीज़ है उसी प्रकार से क्या हम बीशवी सदी की नीतियों को ले करके इकीशवी सदी का निर्मार कर सकते हैं क्या मैं आप लोगों से पूछता हम बीशवी सदी की सोच बीशवी सदी की व्यवस्ता बीशवी सदी की नीति इससे 21 वी सदी में आगे बढ़ सकते हैं क्या जरी जोर से बताएजे न नहीं बढ़ सकते न तो हमें 21 वी सदी के अनुपूल अपनी सारी विवस्ताओं को सारी नीतियों को धालना चाहिए कर नहीं धालना चाहिए अगर हम अपने आपको इवाल नहीं करेंगे तो हम ठहर जाएंगे और ठहर जाएंगे इसा नहीं हम पिछड जाएंगे और इसलिए भी वैसे बीच में समय जितना जाना चाहिए तो उससे जादा चला गया उससे देश का नुक्षान हुआ है लेकिन अब जब हम पहुँच चुके हैं अब जیसे आज हम देखते हैं कि कभी कबार माबाप की इच्छा के काराण रिसौर्सिश के काराण नदिक में व्यवस्था के काराण हम अपनी इच्छा के शिच्छप के लिए आगए नहीं बढ़ पाते हैं और सब प्रेशर के कारण ततिशा के करनी धरे पे चले गए, यहाँ नहीं, डॉक्टर बढना है लिकिन हमारा जो इंस्टिंक्ट है, कुछ और है मुझे बाइड लाइफ में इंटरेस है, मुझे पैंटिंग में इंटरेस है मुझे technology में interest है मुझे science में interest है मुझे research में interest अब कारों से medical में तो चला गया पहले तो गए है तो फिर इस pipeline में यहां गुसे आप तो आपको वहाई कलना पड़ेगा दूसरे चोड़े अब हमने कह दिया ऐसा जरूरी नहीं है कि आप प्रवेश कर लिया लेकिन एक साल दो साल के बाद लगा कि नहीं नहीं मेरा रास्ता यह नहीं है मेरा तो मिजाज वो है मैं तो वहाँ जाना चाहता हूं तो अम National Education Policy आपको नए रास्ते पर जाने का अवसर देती है सम्मान के साथ अवसर देती है आज हम जानते हैं पूरी दुनिया में स्कील का महत्मे बहुत बढ़ गया है सिरफ सिख्षा, सिरफ ग्यान का भंडार यह इनप नहीं है, हुनर भी होना चाहिए स्कील होनी चाहिए अब इसको हमने सिलेबस का हिस्सा बनाया है ताकि उसका पूर्ण विकास के लिए उसको खुद को अफसर मिलूज आज खोशी हुई मैं अभी एक प्रदर्श्व नहीं देख के आया नेटनल एजुकेशन पॉलिसी का क्या रिफ्लेक्शन होता है वो छोटे से रूप में आज सिक्षा विभाग के लोगों ने रखा था मैं सिक्षा विभाग को बढ़ाई देता हूँ यहने बहुत ही प्रभावी था आनन्द आता था कि हमारे आठवी दसवी कष्षा के बच्चे थ्रीवेडी प्रिंटर बढ़ा रहे हैं आनन्द आ रहा है कि हमारे आठवी दसवी कष्षा के बच्चे बेजिक, माथेमेटिक का एप चला रहे हैं और दुनिया बढ़के स्टूडन्ट उनसे सीख रहे हैं नंदीता और निवेदीता दो बहने में जो मिली मैं बहुत ही सर्प्राइस था हमारी हाँ तो इन चीजों को बुरा माना जाने वाला एक वर्ग होता है लेकिन उन्होंने दुनिया भर में अपने स्टूरेंट खोज ली हैं वो खुद स्टूरेंट रहें लेकिन गुरू बन गए हैं अब देखिए उन्होंने टक्लोलोजी का भरपूर उप्योग किया है टेक्नलोलोजी से वो डरे नहीं है टेक्नलोलोजी का उप्योग किया है उसी प्रकार दे मैंने देखा कोई स्कल्प्टिस बनाए हुए है कोई अच्छे पेंटिंग बनाए है और इतना ही नहीं उसमें वीजन था ऐसे ही करने के लिए नहीं किया गया मैं उस वीजन को अनुवो करता था इसका मतलब हुआ कि नेशनल एजुकेशन पालिसी व्यक्तित्व के विकास के लिए बहुत सारे अवसर दे रही है और इस अर्थ में मैं कहूंगा कि हम जितनी बारी किसे नेशनल एजुकेशन पालिसी को समझेंगे और प्रतेक्ष में उसको धरती पर उतारेंगे आप देखिए मल्टिपल बेनिफेट्स आपके सामड़े होंगे तो मेरी देश भर के टीशनस को देश भर के शिक्षा विदों से देश भर के स्कूल से मेरा आगरह है कि आप इसकी बारी कियों को जमीन पर उतारने के नए ने तरीके डवलप कीजिए और जितने जादा तरीके होंगे उतने ही जादा आउसर प्राप्त होंगे मेरी शुपामना है अज़ प्राप्त है सीक्स रिस्पेक्ट प्राइम मिनिस्टर्स हेल्प और गाइदेंस उन सर्टन इशूज रॉष्णी प्लीज आस्क एर क्वेश्चेन नमश्कार मौद्य मानिय प्रधानमंत्री जी मैं रॉष्णी राज्ग्य कन्या इंटर कॉलेज विजे नगर गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में ग्यारवी कक्षा की छात्रा हूँ मानिय वर मेरा प्रश्णी यह है कि मुझे आज चर रहे है कि क्या छात्र परिक्षा से डरते हैं या अपने माता-पिता और शिक्षकों से क्या हमें परिक्षा को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए जैसे कि हमारे माता-पिता या शिक्षक हम से उम्मीद करते हैं या बस त्योहारों की तरह उनका आनंद ले किर्पया हमारा मागदर्शन करें धन्यवाद थैंक यू रोशनी पांच नदियों के छेत्र गुरू की भूमी स्थित समरिध राज पंजाब के भटिंडा से दस्वी की चात्रा किरन प्रीट इसी विशय पर अपना प्रश्न पूछना चाहती है किरन प्रीट कृपया अपना प्रश्न पूछे जो किरन प्रीट कृपनापट इस 시방ेपडरि ब्लूप आपना아아ब जाखま सब्सके Гलान सब्सक्रीण प्रश्न lawyer क्यआ प्रश्न पूछन परश्पयों से सि decía more reassurance than I do. Thank you, sir. Please guide me. धन्यवाद किरनप्रीट, Honorable Prime Minister, Sir, Like many of us, Roshni and Kiranpreet also find it a challenge to deal with the expectations of their parents and teachers. We look forward to your advice. Honorable Sir. Roshni, क्या कारण है कि आपने जब इस सवाल पूछा है, तो सबसे ज़्यादा तालियाबजी, क्या कारण है? मुझे लगता है कि आपने सवाल स्टूडन के लिए नहीं पूछा है. आपने बड़ी चतुराई से parents और teacher के लिए पूछाए. और मुझे लगता है कि आप चाहती है कि मैं आज यहाँ से हरे की parents को और teachers को कुछ यहाँ से कह दूँ, ताकि आपके खावा जाए. इसका मतलब कि आप पर pressure है teacher का, आप पर pressure है parents का. और इसलिए आपको उल्जन है कि मैं मेरे लिए कुछ करूँ कि उनके कहने पर करूँ. अब उनको समझाने पा रहे हैं और मैं अपना छोड़ने पा रहा हूँ. यह आपकी चिंता मैं महसूस कर रहा हूँ. मैं सबसे पहले तो parents को और teachers को यह जुरूर कहना चाहूंगा, कि कृपा करके आप मन में सपने लेकर के जीते हैं, या तो जो सपने आपके खुद के अधूरे रहे गए हैं, आप जो करना चाहते थे अपने विद्यार्थी काल्म हैं, आप जो अपने जीवन में करना चाहते थे, वो नहीं कर पाए, और इसलिए दिन रात आपको लगता है बस इसको तो वो बना के रहूंगा, या आप अपने मन की बातों को, अपने सपनों को, अपनी अपेच्छाओं को, अपने बच्चे में एक पकार से इंजेक करने की कोशिश करते हैं, बच्चे आपको रिस्पेक्ट करता है, माबाप की बात को बहुत महत्वत देता है, दूसरी दर टीचर कहते हैं देखिये तुम्हें ये करना है तुम ये करो हमारी स्कूल में तो ये है रहता है हमारी तो ये परंपरा है आपका मंत कुछ तीसरा ही करता है और ज्यादातर हमारे बच्चों के विकास में ये जो confused और contradictory जो प्रवाओं के बीचिनों से गुजरना पड़ता है ये उसके लिए बहुत बड़ी चिंता का विश्य होता है और इसलिए पुराने जवाने में टीचर का परिवार से संपर रहता था परिवार के हर लोग को टीचर जानते थे और परिवार भी अपने बच्चों के लिए क्या सोता है उसे टीचर परिचित होते थे टीचर क्या करते हैं कैसा करते हैं वो उसे परिचित होते थे याने एक प्रकार से शिक्षा एक चाई स्कूल में चलती हो और शिक्षा घर में चलती हो हर कोई एक ही platform पर होता था और उसके कारण अब क्या हुआ है बच्चा दिन भर क्या करता है माबाप को समय नहीं है जानते नहीं है टीचर को syllabus से लेना देना है मेरा syllabus पूरा हो गया मेरा काम हो गया मैंने अच्छी तरह से पढ़ाया बहुत मैंनत करके पढ़ाते है अच्छी नहीं पढ़ाते है लेकिन उसको लगता है कि मेरी जिम्मेवारी यह syllabus पूरा करूँ वो मेरा दाईत्व है लेकिन बच्चे का मन कुछ और करता है और इसलिए जब तक चाहे parents हो या teachers हो या school का environment हो हम बच्चे के शक्ति और उसकी सीमा एं उसकी रूची उसकी प्रवरुट्टी उसकी अपेक्षा उसकी अकांच्छा इन सब को बारीकी से observe नहीं करते हैं उसको जानने समझने का प्रयास नहीं करते हैं और हम उसको धका मारते जाते हैं तो कहीं ने कहीं वो लड़ खड़ा जाता है और इसलिए मैं रोशनी के माध्यम से सभी परेंट्स को सभी टीचर्स को कहना चाहूंगा कि आप अपने मन की आशा अपेक्षा के नुसार अपने बच्चों पर बोज बढ़ जाए इससे बचने का प्रयास करें उनकी और हर बच्चे के पाँच एक स्ट्रेंट्ट होती है हर माबाप को सुकारना होगा कि आपके तराजू में वो फिट हो या नहो लेकिन परमात्मा ने उसको किसने किसी विशेस्त ताकत के साथ भेजा है उसके अंदर कोई सामर्त है ये आपकी कमी है ये आपकी कमी है कि आप उसके सामर्तों को पहचान नहीं पाते हो ये आपकी कमी है कि आप उसके सपनों को समझ नहीं पा रहे हो और इसलिए दूरी वही से बन जाती है और मैं चाहूंगा बच्चों से कि आप प्रेशर के बीच भी अब ये तो मैं नहीं कहूँगा माबाप का मत सुनो मैं ये तो नहीं कहूँगा टीचर की बात मत सुनो ये तो सला ठीक नहीं होगी सुनना तो है है वो जो कहते उसको समझना है लेकिन हमें उन चीजों को स्विकार करना है जो हमारे भीतर भाव सहज रुप से आपने देखा हुगा धर्ती भी वैसे तो निरीजीव लगती है एक बीज बोएंगे तो उसमें से कुछ नहीं निकलता है लेकिन उसी धर्ती पर दूसरा बीज बोएंगे तो बहुत कुछ निकल के आता है बहुत बड़ा बटपुरुक्ष बन जाता है दोस धर्ती का नहीं है कौन सा बीज बोया है उस पर है और इसलिए आपको पता है कि कौन सी चीज आप आसानी से एड़ पर लेते हैं कौन सी चीज आपको मन के साथ एक नम उसमें आगे बढ़ जाते हैं आप जी जान से उसमें जेटते जाएए आपको कभी बोज महसुस नहीं होगा और शुरू में साथ शुरू में रुकावट आएगी लेकिन बाद में परिवार गर्व करने लग जाएगा हाँ हम तो सोचते हैं कि इसमें ये बहुत अच्छा किया आज तो हमारा नाम रोशन हो गया चार लोगों के बीच में बैठते हो तो तारीफ होती है जो कल तक आप को ताकत को स्विकार नहीं करते थे वो आने वाले समय में आप ही के ताकत का गवरोगवान करना शुरू करतेंगे और इसलिए आप हसते खेलते उमन के साथ जो मिनिमम्म रिक्वार्मेंट है उसको पूरा करते हुए अतिरिक्ते जो सामरते है उससों जोडते हुए आगे बढ़ेंगे आपको भौत फायदा होगा श्रद्धेय प्रधान मंत्री जी आपने अभी भावक एवं शिक्षक की आशाओं अपेक्षाओं के बीच बच्चों की रूची एवं अकान्शाओं को नई शक्ती दी है आपका कोटी-कोटी धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from the culturally rich city of Delhi, Vaibhav, a class 10th student of Kendra Vidyalet Janakpuri, earnestly seeks your counsel regarding his problem. Vaibhav, please ask your question. नमस्कार प्रधान मंत्री जी, मेरा नाम Vaibhav का नोजिया है, मैं कक्षा दस्वी का चात्र हूँ, मैं केंद्रे विद्याले जनकपूरी दिल्ली में पढ़ता हूँ, महोदै, मेरा आप से ही है प्रेश्ण है कि, how to stay motivated and succeed when we have so many of backlog. Thank you, Sir. धन्यवाद Vaibhav माननिये प्रधान मंत्री जी, हम बच्चे ही नहीं, हमारे अभिभावग भी आपसे अपनी समस्याओं का निदान चाहते हैं. सुजीत कुमार प्रधान जी, जो जार्सो गुड़ा ओडिसा से एक अभिभावक हैं, आपसे इसी विशेपर मार्ग दर्शन की अपेक्षा रखते हैं. श्रीमान सुजीत प्रधान जी, कृपया अपना प्रश्न पूछें. माननिये प्रधान मंत्री जी, स्थापत्य और चुत्रकला के धनी, राजिस्थान के जैपुर की कक्षा बार्वी की छात्रा, कोमल शर्मा आपसे अपनी परिशानी का हल चाहती हैं. कृमल, कृपया अपना प्रश्न पूछें. नमस्का माननिय प्रधान मंत्री जी मौदे, मेरा नाम कोमल शर्मा है, मैं राज किये बालिका उजमादे में गविद्याले बगरु जैपुर कक्षा बार्वी की छात्रा हूं. मेरा प्रश्न आपसे ये था के मेरे एक सहपाटी का एक पेपर अच्छा नहीं गया है, तो मैं उसे दिलासा कैसे दूँ. धन्यवाद. धन्यवाद कोमल, Honorable Prime Minister Sir, Aaron Eepan, a Class 10 student of Qatar is overcame by a similar problem. Aaron, please go ahead and ask your question. Namaste sir, greetings from MES Indian School Doha Katha My name is Aaron Eepan of Class 10 My questions to the Honorable Prime Minister of India are these How to stop myself from procrastinating And how to keep away my exam fears And the sense of lack of preparation Thank you Aaron Honorable Prime Minister Sir Vaibhav, Mr Pradhan Ji Komal and Aaron are eager to gain from your wisdom on how to handle the problem of lack of motivation and how to sustain commitment to academics. Also, many other students from all over India want to know how to ensure that they participate equally in extracurricular activities to be well-integrated individuals. Kindly guide all of us, sir. लेकिन पहले तो खुद को आप अबज़र कीजिए कि आप वो कौन सी बाते होती हैं जिससे पुरी तरह डी मोटिवेटर हो जाते हैं आपको पता चलेगा आप दिन भर देखेंगे सप्ता भर देखेंगे महिने भर देखेंगे तो आप पकड़ पाएंगे कहा जब ऐसा होता है तो यह लगता है ओ, मैं कुछ नहीं कर सब्सक्राइब यह मेरे लिए कठीन है तो एक खुद को जानना और उसमें भी वो कौन सी बाते हैं जो मुझे हताश कर देती है निराश कर देती है एक बार उसको जान ले और उसको एक बार लंबर बॉक्स में डाव दे ठीक है फिर आप कोशिश कीजिए कि वो कौन सी चीजे हैं जो सहज रूप से आपको मोटिवेट करती है जो बातें सहज रूप से आपको मोटिवेट करती है उसको आप आइडिनिटिफाई कीजिए मान दीजिए आपने कोई बहुत अच्छा गाना सुना सिर्व उसका संगीत नहीं उसके शब्दों में कुछ चीजे ऐसी है कि आपको लगता है हाई आर सोचने का तरीका ये भी हो सकता है तो आपने देखा होगा कि आप अचानक नए सिर्व से सोचना सुरू कर देते है किसे ने आपको बताया था नहीं बताया था लेकिन आपने खुद को तयार किया था कि वो कौन से चीजे हैं जो मुझे मोटिवेट करे था आपने पकड़ लिया तो आपको मन करेगा हाँ ये मेरे लिए बहुत काम की चीज़ है इसलिए मैं चाहूँगा कि आप स्वहम के विशे में जुरूर एनालिसिस करते रिजे है उसमें किसी और की मदद के चकर में मत पढ़िए बार बार किसी को एक जाके मत को यार मेरा मूड नहीं है मुझे मजा नहीं आता है फिर आपके अंदर एक ऐसी विक्लेश पैदा होगी कि हर बार आप सिंपती चाहेंगे फिर आपका मन करेगा मम्मी मेरे पांस बैठे जरा मुझे पुछका रहे पुलका रहे जरा उत्साही करे बार लालन पालन करे तो एक विक्लेश दिरे दिरे डवलप हो जाएगी कुछ पल तो अच्छे चले जाएगी और इसलिए कभी भी उन चीजों के विशे में सिंपती गेन करने के लिए उप्योग मत कीजिए कभी मत कीजिए है जिमन में मुसीबत आई निराशा आई हतास आई मैं उसको खुद जिऊंगा मैं उससे जम करके उससे जंग करूंगा और मेरी ही निराशा मेरी उदासिंता को मैं ही खत्म कर दूंगा मैं ही उसको कबर में घार दूंगा ये विश्वास रदाशा है दूसरा है हम किन चीजों को अबज़र करते हैं कभी कभी कुछ चीजों को अबज़र करने से भी हमें बहुत प्रिणना मिलती है अब मालीजे आपके ही परगर में एक तीन साल का बच्चा है दो साल का बच्चा है उसको कुछ लेना है लेकिन उसके लिए बड़ा मुश्किल है आप दूर से देखते रहिए कि वो गिर जाएगा पहुंच नहीं पाएगा ठक जाएगा तो थोड़ी देर चला जाएगा फिर आएगा फिर कोशिश करेगा मतलब आपको वो सिखा रहा है कि ठीक है मेरे लिए मुश्किल है लेकिन मैं अपनी कोशिश नहीं शोड़ूँगा ये मोटिवेशन क्या किसी स्कूल में किसी ने पढ़ाया था क्या उस दो साल के बच्चे को कोई प्रामिश्टर गया था कहने के लिए क्या किसी प्रामिश्टर ने समझाया था क्या तरे नेरास मत हो जा बेटे खड़े हो जा दोड़ो ऐसा कि यह ने कहाया था क्या जी नहीं इश्वर ने एक inherent quality हम सब में रखी हुई है जो हमें कुछ न कुछ करने के लिए वो driving force बनती है छोटे बालक में भी होता है हमने कभी इन चीज़ों observe किया है आपने देखा होगा कि कोई दिव्यांग अपनी कुछ गतिविती करता है उसने अपने तरीके दून लिए हैं बहुत अच्छे दंग से करता है लेकि हमने माइनूटली observe किया कि देखे भई इश्वर ने उसकी इतनी शदीर में कमियां दी है लेकिन उसने हारने मानी है उसने अपनी कमियों को ही शक्ति बना दिया है और वो शक्ति खुद को तो दोड़ाती है वो शक्ति अगर देखने वाला नहीं observe करने वाला जो निरिख्षन करता है उसको भी प्रेणा देती है हम कोशिश करें हमारे आज पास जो चीजे हैं उसको हम उस रूप में अबज़र करें उसकी विखनेसिस को अबज़र न करें उस कमियों को उसने कैसे मात किया है उन कमियों को वो कैसे मात करता है उस प्रक्रिया को बारिकिसे देखिए आप फिर अपने आपको उसके साथ correlate करेंगे कहां मैं ऐसा होता है तो मैं भी शायब ऐसा कर सकता हूं इश्वन ने तो मुझे हाथ पर सब बहुत बढ़िया दिया है मुझे तो कोई कमी नहीं है मैं तो चुप बठा हूँ आप खुद दोड़ने लग जाएंगे और इसलिए मुझे लगता है कि दूसरा एक विशे है क्या कभी आप खुद की एक्जाम लेते हैं क्या आप अपने एक्जाम भी तो कमी लीजिए कोई आपके एक्जाम कौन ले जैसे मैंने सायथ मेरी जो किताब है एक्जाम बॉरियर उसमें एक जगा पे लिखा हुआ है कि आप कभी एक्जाम को ही एक चिठी लिख दो हे डियर एक्जाम अब उसको लगो तुम क्या समझते हो मैंने ये तैयारी किये मैंने ये तैयारी किये मैंने ये महनत किये मैंने इतना प्रयास किया है मैंने ये पढ़ा है मैंने ये लिखा है मेरी इतिनी नोटे बढ़ी हुई है, मैं टीचर के साथ इतने गंटे बैटा हूँ, मैंने मम्मी के साथ समय भिता है, मैं मेरे पड़ोसी की छात्र ने अच्छा काम किया, तो उसके जाकर अरे मैं इतना सिक्र कैया है, तुम कौन होते हूं मेरा मुकाबला करने वाले, तुम क्या होता हैं मेरी एक्जाम लेने वारे मैं तुम्हारी एक्जाम ले रहा हूँ मैं देखता हूँ तुम मुझे नीचे गिरा करके दिखा दो मैं तुम्हें नीचे गिरा करके दिखा देता हूँ कभी तो करिये कभी कभी आपको लगता है कि भाई मैं यह जो सोचता हूं सही है गलत है आप ऐसा किजिए एक बार रिप्ले करने की आदत बनाईए रिप्ले करने की आदत बनाएंगे तो आपको एक एक नया नई दृष्टी मिलेगी जैसे वानों क्लास के अंदर को सीख कर गया हो आपके तीन चाफ दोस्त हैं बैठिये और आज जो सिखा है आपी टीचर बनके आपके तीन दोस्तों के सिखाई है फिर दूसरा दोस और तीन को सिखाए फिर तीसरा दोस और तीन को सिखाए फिर चौता दोस यानि एक प्रकार से जितना जितने पाया होगा वो परोसेगा और घर एक नज़ान में आया का देखें यार उसने इस बिंदू को पकड़ा था पॉइंट को पकड़ा था मुझ से छूड़ गया था चारों लोग जब रिप्ले करेंगे उस बात को और खूद आप करेंगे किताब नहीं है कुछ नहीं है सुनाओ सुनाओ आप देखिये वो खड़े हो जाते हैं डंडा लेकर के और आपने देखा होगा वो जवाब देने में इदूरदूर दूरदूर हो जाते हैं कुछ लोगों थो पीछे से प्रॉम्टिंग करना पड़ता है आपने देखा होगा लेकिन एक गाउन के महिला है कहीं एक्सिलेंट हुआ है और कोई टीवी बाला पहुँच गया उसने बेचारी को टीवी कहा है मालूम भी नहीं है और उसको पूछ लिया आप देखे बड़े आत्म विस्वास के साथ वो सारा वनन कर देती है कैसा हुआ ता पिर इसा हुआ ता फिला ने आयते डिगने आयत प्रफेक्टली चीजों बता क्यों क्योंकि उसने चो अनुभव किया उसको वो आत्म साथ कर लेते हैं और उसके कान उसको रिपले बड़े आसामी से कर लेते हैं और इसलिए मैं मानता हुँ कि आप अपने आपको खुले मन से इन चीजों से जोडेंगे तो कभी भी आपके दर्वाजे पर दस्तक नहीं दे सकती है। खमम तलंगाना से यादा अनुशा जो की बारवी कक्षा की छात्रा हैं आपसे अपने प्रश्ण का समाधान चाहती हैं। अनुशा कृपिया अपना प्रश्ण पूछिए। महान गईयों प्रदान मत्री जी थमस्कार मेरा नाम यादा अनुशा है। मैं गवर्नमेंट जूनियर कॉलिज नाहुलंजा में बारह कफ्षा पर रही हूँ। मैं कमम जिले तिलंगाना से हूँ। सर मेरे सवाल यहाँ की जब सिक्षक हमें पढ़ाते हैं तो हम समझ जाते हैं। लेकिन खुछ समय या कुछ दिनों के बाद हम मुल जाते हैं। खुरुपया इसके बारे में मेरी मदद करें। धन्यवक्सर। धन्यवाद अनुशा। मान्यवर्ण हमें एक अन्यप्रश्ण नमो एप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। जिसमें प्रश्ण करता गायतरी सक्सेना जानना चाहती है परिक्षा देते समय उनके साथ अक्सर ऐसा होता है जो पढ़े और याद किये हुए विशय हैं वो भी परिक्षा हॉल में भूल जाते हैं जबकी परिक्षा से पहले या परिक्षा के बाद साथियों से बात करते समय उन्हें वही जवाब ध्यान में रहता है ऐसी स्थिति को बदलने के लिए क्या करना चाहिए मान्यवर, अनुशा एवं गायत्री सक्सेना के जैसे प्रश्न अनेक अन्य लोगों के मन में भी है जिनका संबंध स्मरन शक्ती से है कृपया इस दिशा में मार्ग दर्शन कर कृतार्थ करें माने नियवर, अनुशा प्रधान मंत्री जी शायद हर विद्यार्फी के दिमाग में ये विशय कभी ने कभी तो एक समस्या बन करके खड़ा हो ही जाता है हर एक को लगता है कि मुझे याद नहीं रहता है ये मैं भूल गया लेकिन आप अगर देखेंगे इवन एक्जाम के टाइम पर अच्छानक ऐसी चीज़े आपकी निकलने लगेगी कि आप आपको कभी एक्जाम पर आ रहे मैंने तो पिछले हपते भर में कभी इस विशे कुछ होआ नहीं था अचानक क्वेशन आ गया लेकिन मेरा जवाब बहुत अच्छा हो गया मतलब कहीं पर स्टोर था आपका भी ध्यान नहीं था अंदर स्टोर था और वो स्टोर क्यों था क्योंकि जब वो भर रहे थे तब दर्वाजे खुले थे कबड़ खुला हुआ था इसलिए अंदर हो गया अगर कबड़ बंद होता कितना ही परोस्ते कुछ नहीं जाता और इसलिए कभी कभी ध्यान शब्द ऐसा है कि लोग उसको योगा मेडिटेशन हिमालय रुशी बुनियों वहां जोड देते मेरा बड़ा सिंपल सा मत है ध्यान का मतलब क्या है अगर आप यहां आए लेकिन अभी आप सोते होंगे कि मम्मी घर पे टीवी देखती होगी वो धुनती होंगी कि मैं किस कौने में बैठा हूँ मतलब आप यहां नहीं है आप घर में है आपकी दिमाग में यही है कि मम्मी टीवी देखती होगी कि नहीं देखती होगी मैं यहां बैठा हूँ वो उनको नजर आया होगा कि नहीं आया होगा आपका ध्यान यहाँ होना चाहिए था लेकिन आपका ध्यान वहाँ है मतलब आप बेध्यान है अगर आप यहाँ है तो आप ध्यान में है द्यान को इतनी सरलता से जीवन में सुखार कीजी यह कोई बहुत बड़ा science है और कोई बहुत बड़ा नाग पकरकर के हमाले में जाके बैठना पुड़ता है ऐसा नहीं है जी बहुत सरह है आप उस पल को जीने की कोशिश कीजिए अगर उस पल को आप जी भरके जीते हैं तो वो आपकी शक्ति बन जाता है बहुत से लोग आपने देखे होंगे सुबेच चाई पीते रहते होंगे अख़बार पढ़ते होंगे परिवार की लोग कहते है अरे पानी गरम हो गया चलो जल्दी नाने के ले चलो नहीं नहीं मुझे अख़वार पढ़ना है फिर कहेंगे नहीं नहीं नास्ता गरम हो है ठंदा हो जाएगा फिर भी कहेंगे नहीं मुझे अख़वार पढ़ना है कभी मुझे अख़वार पढ़ना है कभी मुझे उन माताओं से मैं कहता हूँ क्यों वो न जागरग है न वो उस पल को जी रहा है वो आदतन पन्ने गुमा रहा है आंखे देख रही है चीजे पड़ी जा रही है कुछ भी रजिस्टर नहीं हो रहा है और अगर रजिस्टर नहीं हो रहा है तो memory चिप में जाता नहीं है और इसलिए आपके लिए पहली बावश्रक्ता ये है आप जो भी करें उसे उस वर्तमान को और मेरा अभी भी मत है कि परमातमा की इस रस्टी को सबसे बड़ी कोई सोगाद है अगर मुझे कोई पुछेगा तो मैं कहूंगा वो सोगाद वर्तमान है जो इस वर्तमान को जान पाता है जो इस वर्तमान को जी पाता है जो इस वर्तमान को आत्मसद कर पाता है उसके लिए भविश्य के लिए कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं होता है और मेमरी का भी यही कारण है कि हम उस पल को नहीं जीते हैं और उसके एक आरा हम उसको घवा देते दूसरा मेमरी का जीवन से समन्ध होता है सिर्व एक्जाम से है ये सोचोगे तो फिर तो आप उसकी कीमत ही नहीं समझते हैं उसका मुल्ले ही नहीं समझते हैं अगर माल दीजिए आपके किसी दोस्त का जन्मदीन आपको याद रहा और आपने जन्मदीन पर उसको फोन किया आपकी तो वो मेमरी थी जिसके करण आपको जन्मदीन याद रहा लेकिन वो मेमरी आपके जीवन की विस्तार का कारण बन जाता है जब उस दोस्त को टिलिफोन जाता है उसको अधे वा, उसको मेरा जन्मदिन इतना याद था मतलब मेरे जीवन की एमियत उसके जीवन में है वो जीवन भर आपका बन जाता है कारण क्या था, वो एक मैमरी मैमरी जीवन के विस्तार का बहुत बड़ा बहुत बड़ा कटलिक एजन्ट है और इसलिए हम हमारी स्मृति को सिरफ परिक्षा तक सवाल जवाब तक सिमित न करें आप उसका विस्तार करते चलिए जितना विस्तार करेंगे चीजे अपने आप जुड़ती जाएगी दूसरा आप कभी दो बरतन लीजिए दो बरतन में पानी भरिए पानी भर करके उसके अंदर एक कोईन रखिए दोनों में पानी शुद्ध है स्वच्च है दोनो एकी प्रकार का पानी है दोनो एकी प्रकार के बरतन है दोनो एकी प्रकार के उसमें कोईन है और आप उसको देखिए लेकिन एक बरतन है जो हिल रहा है पानी इदर उदर हो रहा है नीचे कोईन है दूसरा स्थीर है आप देखेंगे कि जो स्थीर पानी वाला कोईन है वो आपको परफेक्ट दिखता है और सकता है उस पर लिखी हुई चीज भी दिखाई दे और जो पानी हिल रहा है वहाँ पर भी वोही कोईन वोही साइज है उतना ही गहरा है लेकिन दिखता नहीं क्यों पानी हिल रहा है बरतन हिल रहा है अगर मन भी ऐसे डोलता रहे और हम सोचें कि उसमें कोई जो है मुझे दिखाई देगा आपने देखा होगा एक्जाम में आपके समस्या ये होती है क्यों देखो ये बगल वाला तो उपर देखता नहीं लिखता ही रहता है अब मैं पीछे रह जाओंगा उसको यहने दिमाग उसी में मन को सीर करने की दिखत है तो ज़रा डीप ब्रिफिंग कर लीजिए तीन चार भार घहरी सांस लीजिए एकड़म सीना तान करके आग बंद करके कुछ पल बैटिए मन सीर हो जाते ही वो कॉइन जैसे दिखने लगता है आपके मेमरी के भीतर पड़ी हुई चीज यूँ ही उभर करके आना शुरू हो जाती है और इसलिए इश्वर ने जिसकी मेमरी जादा है उसको कोई एक्ट्रा एनर्जी दी है ऐसा नहीं है जी हम सब को हमारे सब का जो इंट्रन प्रोड़क्ट है परमात्मा ने बहुत घंग से बढ़ा हुआ है हम किसको परमाते हैं किसको बढ़ाते हैं उस पर निर्भर करता है तो आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हो आप मैंसे जो लोग पुराने शास्तों को जानते होंगे कुछ तो कभी मैं आज परिख्शा में जा रहा हुए यसलिए मैं उस दिशा में आपको नहीं ले जाऊँगा लेकिन मैं कहता हूँ मन स्थिर रखिये आप अपने अप चीजे पड़ी हैं वो अपने आप आना शुरू हो जाएगी आपको वो दिखना शुरू हो जाएगी आपका उसका सरलता से हमें ध्यान की विधी सिखाई निच्चे ही मेरी तरह सब का मन खिल उठा है धन्यवाद महुदे मानिने प्रधान मंत्री जी खनीत संसाधनों से सम्रिद्ध राज मनोरम परियठन इस्थल रामगण ज्छारखंड से कक्षा दश्वी की छात्रा श्वेता कुमारी आपसे अपने प्रश्ण का समाधान चाहती है श्वेता कृपिया अपना प्रश्ण रखिए मानिने प्रधान मंत्री जी नमस्का मैं श्वेता कृपिया अपने प्रधान मंत्री जी नमो एक के माध्यम से प्राप्त प्रश्ण जिसमें राघप जोशी के सामने एक अजीब सी दुविधा है माबाब हमेशा कहते हैं पहले पढ़ाई करो फिर खेल खूद करो लेकिन उन्हें लगता है कि खेलने कूदने के बाद पढ़ाई करते हैं तो उन्हें चीज़े बहता तरीके से समझ में आती है प्रिपिया रागा वेवं श्वेता के साथ साथ उन जैसे कई विद्यार्थियों को समझाएं कि वे ऐसा क्या करें कि उनकी प्रोडक्टिविटी श्रेश्टितम हो हम सब की दुविधा का समधान करने की कृपा करें माने ने प्रधान मंत्री जी ये बात सही है कि हर कोई चाहता है कि उसके समय का सदूपयोग हो जिस काम के लिए समय लगाया है उसका उतना ही उसको लाग मिले और ये अच्छी सोच है और ये आवशक भी सोच है कि हमें हमेशा जागरत रुप से प्रयास करना चाहिए कि क्या मैं जो समय लगा रहा हूँ मैं जो समय खपा रहा हूँ उसका मुझे आउटकम मिलता है कि नहीं मिलता है आउटपूर तो दिखेगा आउटकम नहीं दिखेगा इसलिए पहले तो खुद में एक आदर लानी चाहिए कि मैंने जितना इंवेस्ट किया उतना मुझे प्राप्त हुआ के नहीं हुआ और इसका हम हिसाब किताब लगा सकते हैं और ये आदस हमको डालनी चाहिए कि मैंने आज मैथेमेटिक के पीछे एक घंटा लगा दिया तो मुझे उस एक घंटे में जो मुझे करना था वो मैं कर पाया या नहीं कर पाया उसमें से जो सवाल मुझे कठीन लगते थे वो मुझे सहज हो गए नहीं हो गए मतलब मेरा आउटकम इंप्रूव हो रहा है ये हमें एनालिसिस करने की आदत लानी चाहिए बहुत कम लोगों को एनालिसिस के आदत होती है वो एक के बाद एक गुरा करते ही जाते हैं करते ही जाते हैं करते ही जाते हैं और बाद में बाद में पता ही नहीं रहता कि रे वो ज़्यादा ध्यान देने की जरूत थी उसको मैंने ज्यादा ध्यान देने की ज़रूत नहीं जी कभी-कभी क्या होता है हमारे अपने टाइम टेबल में जो सबसे सरल है जो सबसे प्रिय है हम गुम फिर करके उसी में गुज जाते है मन करता है चलो इसी को कर ले क्यों? आनन्द आता है और उसके कारण जो कम पसंद है थोड़ा कठीन है उससे बचने की कोशिश करते है आपने देखा होगा हमारा बॉड़ी जो है नहीं वो बॉड़ी शब्द मेरा अच्छा नहीं है लेकिन सरलता के लिए बता देता हूँ कभी कभी लगते है हमारा बॉड़ी चीटर है आप ताय करें कि मुझे ऐसे बैटना है आपको पता ही नहीं होगा कैसे ऐसे हो जाते हो पता ही नहीं होता है मतलब आपके साथ आपका बॉड़ी चीटिंग करता है आपने मन से ताय किया कि मुझे ऐसे ही बैटना है लेकिन थोड़ी देर में ढीले हो जाते हो हाथ पर एन्य जो ओरीजिनल स्वफाइवा वहाँ बोड़ी आपका ढल जाती है फिर जांपरूत हो कर कैसे कर लो कर फिर हो जाते हो मतलब ये बोड़ी जैसे चीटर है न वैसे मन भी चीटिंग करता है कभी कभी और इससे हमें इस चीटिंग से बचना चाहिए हमारा मन हमारा चीटर नहीं बनना चाहिए वो कैसे बन जाता है कि जो चीज़ मन को पसंदा है हम उसी पे चले जाते हैं हमें जो जरूरी है महत्मा गांदी जी स्रेय और प्रेय की बात करते थे जो चीज स्रेयस कर है और जो चीज प्रिय है व्यक्ति स्रेयस करके बजाए प्रिय की तरफ चला जाता है जो स्रेयस कर है उस पर हमने चिपक के रहना चाहिए ये बहुत आवशक होता है और उसी पी तरफ अगर मन चीटिंग करता है, वहाँ ले जाता है, फिर खिंच के ले आओ, तो आपकी productivity और आपका outcome बढ़ेगा, और उसके लिए प्रयास करना है, दूसरा, ये जो सोचना, कि मैं रात को पढ़ू तो अच्छा होता है, कोई कहता है मैं सुभे पढ़ू तो अच्छा होता है, को इस चीज में आप comfortable हैं, actually हैं आप comfort होने चाहिए, अगर आप comfort नहीं है, उस परीशत से, बैठने से, उटने से, तो आप शायद उसको नहीं करें, और कुछ लोग ऐसे होते हैं, कि एक ही प्रकार की जगा होगी, तम नींद आएगी उसको, मुझे आद है, मैं बहुत साल पहले एक movie देखी थी, उस movie में एक द्रश्य आता है, कोई एक व्यक्ति जुगी जोपड़ी के पास अपनी जीन की गुजारता है, और फिर अचाना कोई अच्छी जगा पे रहने जाता है, उसको नसीब आता है, लेकिन नींद नहीं आ रही ह और नींद क्यों नहीं आती, तो फिर अपना दिमाग खपाता है, तो वो जाता है रेल वे स्टेशन पे, और रेल की पट्री की जो आवाज, खटा पटी आवाज उसको टैप करता है, और घर में लाकर के वो टैप रेकर सुरू करता है, और फिर सो जाता है, नींद आ जाती इसका प्रेशर बिलकुन मत रखिए जिस चीज में आपको आनंद आता है आपको कम से कम उसके लिए अपने आपको एड़्जेस्ट करना पड़ता है वो रास्ता छोड़ने की जरुवत नहीं है लेकिन उस कमफट अवस्था में भी आपका काम है आपकी पढ़ाई आपका काम है मैक्सिमम आउटकम उस में से जराबी हटना नहीं है और मैंने देखा है लोग कैसे काम करते हैं कभी जब हम सुनने को तो अच्छा लगता है कि फलाना वेक्ति बारा घंटे काम करता है चौदा घंटे काम करता है अठारा घंटे काम करता है सुनना अच्छा लगता है लेकिन एक्चिली अठारा घंटे काम करना क्या होता है मेरे जीवन में एक बहुत बढ़ा लेशन है मैं जब गुजरात में था तो केका शास्त्री जी करके एक बहुत बड़े विद्वान थे स्वयम तो पाँटवी सास्त्री कक्षा तक ही पड़े थे लेकिन अन्य एक ग्रंथ लिखे थे उनों में किया था। मेरा उन्तर बड़ेसा था बड़ा प्यार रहता था मुझपर उनका तो मैं बहुत साल पहले तब तो मैं मुख्यमंतर भी नहीं था तो हमने एक बार कारकम बनाये कि उनको लेकर करके राज़स्थान के तीर से ख्शेतर अपर में उनको धरसन करने के लिए चीजें थी, कहीं रेल्वे का क्रॉसिंग आता था, तो बंध हो जाता था, रुख जाना पड़ता था, जब तक ट्रेन पारित नहीं होती, दर्वाजा खुलता नहीं था, आगे बढ़ते हैं, अब उस समय हम क्या करते हैं, हम या तो नीचे उतर के सोड़े टहलेंगे, या को समय, मैं देखता था, कि जैसे ही खड़े की गाड़ी, वो अपने थेले में से कागे निकालते थे, और एकदम से लिखना सुरू करते हैं, तब उनकी उमर मैं समगता हूँ, असी तो करीब पहुंच की होगी, याने, समय का कैसे उपयोग करना, आउटकम किसको कहते हैं, मैं काम करते ही रहना, किसी भी परिस्टिती में करते रहना, मैं समगता हूँ, ये भहुत आवश्यक होता है, जीमन में इसे बहुत किज मिलता है। Honorable Prime Minister Sir, Erika George, a student of Class 9th, from the beautiful lush Greenland with Eucalyptus Forest, Udhampur, Union Territory of Jammu and Kashmir, seeks your guidance. Erika, please ask your question. Greetings, Honorable Prime Minister Sir, I am Erika George from APS Udhampur, Jammu and Kashmir from 9th. Sir, the question that I wanted to ask was, nowadays, there is a lot of competition, especially in the academic fields and in a country like India. In this case, there are a lot of people who are really, very talented and knowledgeable, but due to some reason, they could not appear for the exams. Maybe they could not choose the right path or maybe they did not have the proper counselling. So sir, in this case, what can we do for these people so that the talent of these people does not go to a waste and instead can be utilized in a better and efficient way? Thank you, sir. Thank you, Erika. Honorable Prime Minister Sir, Hari Om Mishra, a Class 12th student from Industrial Hub, Gautam Bhutnagar, Uttir Pradesh, is preparing for his board exams and wishes to ask a similar question that has been invited by a competition organized by ZTV. Hari Om, please ask your question. Hello, my name is Hari Om Mishra and I am the host of Cambridge School of Norida 12th student from Cambridge School of Kekstra. My question is, as in this year, the admission of the college and the admission of the board has been given by a lot of questions, and the pattern of the board has been given by a lot of questions, so in all of these questions, we must be aware of the board and the admission of the board or the admission of the college, अज़ने हम किस चीज को और अपनी तयारी किस प्रकार करें? वैसे दो अलग अलग प्रकार के सवाल है एक विशे हैं कॉंपुटिशन का और दूसरा विशे हैं कि ये एक्जाम दो या वो एक्जाम दो और एकी समय दो-दो एक्जाम है तो क्या खुरूट मैं नहीं मानता हूँ कि इसने एक्जाम के लिए पढ़ना चाहिए मैं इस एक्जाम के लिए पढ़ूँगा फिर मैं इस एक्जाम के लिए पढ़ूँगा इसका मतलब हुआ कि आप पढ़ने ही रहे हैं आप उन जड़ीबुटियों को खोज रहे हैं जो आपका काम आसान कर दे और शायद इसी के कारण हमारे लिए अलग-अलग एक्जाम अलग लगते हैं कठिन लगते हैं हकिकत ये हैं कि जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको पूर्ण रुप से हम पूरी तरह उसको आत्मसाथ करेंगे फिर वो बौर्ड का एक्जाम है या एंटरंस एक्जाम है या जॉब के लिए कोई इंटर्विया एक्जाम है कहीं पर भी हो सकता है एक्जाम अगर आपने अपनी शिख्षा का पूर्ण रुप से एक शाक्षात कर किया है आत्मसाथ की है तो आपको एक्जाम का रूप क्या है वो रुकावट नहीं बनता है और इसलिए अपने आपको एक्जाम के लिए तयार करने के दिमाग खपाने के बजाए अपने आपको योग्य शिक्षित व्यक्ति बनाने के लिए विशय को मास्टर बनने के लिए हम मेहनत करें दूसरे से मुकाबला करेंगे, लेकिन मुकाबला इसलिए करते हैं, अब जो मैं खिलाडी अपने देखा होगा, वो खिलाडी खेल के अंदर पारंगत होता है, किस लेवल की गेम के लिए खेलना है उसके लिए नहीं करता है महनत, फिर वो तैसिल में खेलेगा, तो वहाँ होता जाएगा, और इसलिए मैं मानता हूँ, कि हम फलानी एक्जाम के लिए ये जड़ी बुटी, उस एक्जाम के लिए ये जड़ी बुटी, उस चकर से निकल करके, मेरे पास ये संपूठ है, मैं लेकर के जा रहा हूँ, अगर मैं वहाँ से निकला तो ठीक है, नहीं निक को हम जीवन की सबसे बड़ी सौगात मानना चाहिए अगर कॉम्पिटिशन नहीं है तो जिन्दगी किस चीज किजी फिर तो हम ऐसे ही खुज रहेंगे वाँ कुछ नहीं हम है बस ऐसा नहीं होना चाहिए सच मुझ में तो हमने कॉम्पिटिशन को इन्वाइट करना चाहिए तभी तो हमारी कसोटी होती है मैं तो कहूंगा घर में भी कभी छुट्टी का दीन है पढ़ना नहीं है एक्जाम नहीं कुछ नहीं है तो भाई बेहन बैठ करके कॉम्पिटिशन लगाओ तुम 4 रोड़ी खाते, तो मैं 5 खाता हूँ तुम 5 खाते, मैं 6 खाता हूँ ठरे करो तो कॉम्पिटिशन जिन्दिगी को कॉम्पिटिशन हमने निमंतर देना चाहिए कॉम्पिटिशन जिन्दिगी को आगे भराने का एक अच्छा माध्यम होता है जो हमें अपना भी evolution करने लगता है दूसरा मैं जिस पीडी का हूँ या आपके माता पिता जिस पीडी के है उनको वो चीजे नसीब नहीं थी जो आपको नसीब हो रही है आप उस भाग्यवान generation में हैं जो भाग्य आपके पहले की किसी भी generation को इतनी बड़ी मात्रा में कभी नहीं मिला है और वो है जैसे competition ज़्यादा है तो choice भी ज़्यादा है अवसर भी अनेक है आपके परिवार में इतना अवसर नहीं थे आपने देखा होगा दो किसान हो मालनी जोए उसकी भी दो एकर भूमी है इसकी भी दो एकर भूमी है लेकिन एक किसान है चलब भई गुजारा करना है गन्ना की खेती करते रहो अपना गुजारा चल जाएगा दूसरा किसान है वो सोता है नहीं नहीं दो एकर भूमी है ऐसा करूँगा बन थड़ ये करूँगा बन थड़ ये करूँगा बन थड़ ये करूँगा पिछली साल ये किया तद इस बार ये करूँगा ये दो चीजे नहीं करूँगा आप देखेंगे एक मुझे दो एकर भुमी में ही ऐसे ही आराम से बैटा हुआ गुजरा कर लेता है जिन्दगी ठहर जाती है जो रिस्क लेता है प्रवक करता है नई चीद लेता है नई चीद जोड़ता है वो इतना अगे बढ़ जाता है कि जिन्दगी में कही रुकने का नाम नहीं लेता है वैसा ही वैसा ही हमारे जीवन में है हमें गर्व करना चाहिए कि हम इतनी स्पर्धा के बीच में अपने आप को प्रूव कर रहे हैं और हमारे पास अनेग चोईस है ये स्पर्धा नहीं तो वो वो स्परदा नहीं तो वो वो स्परदा नहीं तो वो ये रास्ता नहीं तो ये रास्ता ये रास्ता नहीं तो ये रास्ता मैं समझता हूँ कि हम इसको अपर्चुनिटी माने एक अवसर माने और मैं इन अवसर को छोड़ूंगा नहीं मैं इस अफसर को कभी ने कभी जाने नहीं दूँगा ये भाव अगर पैदा करेंगे तो मुझे पक्का भी स्वाथ है कि competition आपके लिए इस यूग के सबसे बड़ी सोगात के रुप में आप अनुभाव करेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी आपने हमें ग्यान को आत्मसाथ करने की प्रेर ना दी जिससे जीवन में सफलता मिलती है आपका धन्यवाद शद्धे प्रधान मंत्री जी नवसारी गुजरात से एक अभी भावक सूश्री सीमा चिंतन देसाई आपके समुक एक प्रश्न रखना चाहती है महोदया, कृपया अपनी बात रखे रैशे मोदर तामिनस्ट मोदी जी नमस्ति आप सीमा चिंतन देसाई फ्रूम नोसाई अपपार सर अब इतने सारे यंस्टर्स के आइकन हो रीजन आप सिर्फ बोलते हैं और जो बोलते हो, वो करके दीखाते हो सरी प्रश्ण भातिया ग्रमे अंचल की बालिकाओं ये तो अने की उच्छाए चल रही है इसके ग्रगते के लिए हमारा समाज क्या युद्दा ने सकता है कृपया मारत रश्ण धन्यवाद धन्यवाद महोदया मान्यवर सीमा चिंतन देसाई जी ग्रामिन शेत्र की बालिकाओं की सिक्षा को लेकर चिंतित है और श्रीमान से जानना चाहती है कि इस दिशा में आपके मंतव्य क्या है माने नियवर प्रधान मंत्री जी बैसे मैं समझता हूँ कि स्थितियां काफी बदली है पहले के समय में जब सिक्षा की बात आती थी तो माबाप को लगता था कि बेटे को पढ़ाना चाहिए अपने लिमिटेर समसाधन से भी उनको लगता था कि इतने स्थिति है चलो बच्चा पढ़ेगा तो कुछ कमाएगा और कभी कभी कुछ माबाप ये भी कहते थे अरे बेटी को पढ़ा कि क्या करना है वे उसको नोक्री थोड़ी करवा नहीं है अब वो तो अपना ससुलाल जाएगी वो अपना जिन्गी का गुजरा कर लेगी ये मानसिक्ता का कोई एक कालखन था हो सकता है आज भी कुछ गाउं में कहीं पर इस प्रकार की मानसिक्ता बची हुई होगी लेकिन बाए लाज आज सितियां बदली है और समाज बेटियों के सामर्थ को जानने में अगर पीशे रह गया तो वो समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता कभी कभी तो आपने ऐसे परिवार देखे होंगे जहां पर यह कहते होंगे भई बेटा तो होना ही चाहिए ताकि बुढ़ापे में काम आएगा बेटी तो क्या है वो तो सुसुराल चले जाएगी वो क्या काम की ऐसी भी एक सोच हमारे समाज में है और कभी तो थी लेकिन इतिहास अनुभाव करता है और मैं इन चीजों को बड़ी बारी किसे देखता हूँ मैंने ऐसी कई बेटियां देखी है जिन्होंने माबाप की क्लोती बेटी माबाप के सुख और उनके गुड़ावी की जिन्ता के लिए खुद ने शादी नहीं की और माबाप की सेवा में जिन्दगी खपा दी जो बेटा नहीं कर सकता यह बेटियों ने किया और मैंने ऐसे भी परिवार देखे हैं कि घर में चार बेटे हैं चार बेटों को चार बंगला है सुक्चेन की जिन्दगी है दुख कभी देखा नहीं है लेकिन माबाप बुर्दा सम्मे जिन्दगी गुजार रहे हैं ऐसे भी बेटे मैंने देखे इसलिए पहली बात है समाज के अंदर बेटे बेटी एक समान कोई भेदफाव नहीं ये आज के यूग की अनिवार्यता है और हर यूग की अनिवार्यता है और भारत में कुछ विक्रूतियां आई है आने के कुछ कारण रहे होंगे लेकिन ये देश गर्व कर सकता है अगर गवननस की बात याद करें तो किसी जमाने में अहल्य देवी का नाम आता था बेस्ट गवननस के रूपे कभी वीर्ता की वाद आए तो रानी की जहासी लक्ष्वी भाय का नाम आता था वीर्ता के लिए बेटिया ही तो थी याने कोई यूग ऐसा नहीं होगा और हमारे यहां तो विदूशी ज्ञान का भंडार बेटियों ने करके दिखाया है तो पहले तो हमारी अपनी मानसिक्ता दूसरा आज सिती बदली हुई है आज तो आप देखेंगे नए जो बच्चे स्कूल आते हैं न तो बेटों से जाद है बेटियों के संग्या होती है यह हिसाब आ रहा है आज जो बेटियों के एस्पिरेशन हैं अकांख्षाय हैं वो कुछ कर्द किजरने के जो जज़बा है शायद कोई भी हिंदुस्तानी गर्वकर ऐसा है और उसको हमने अफसर देना चाहिए और उस अफसर हमने इंस्टिटूशनाइट करना चाहिए कोई एक परिवार अपने तरीके से कर ले सा नहीं जैसे आपने देखा होगा खेल कुद में आज खेल कुद में किसी भी स्तर का खेल चलता होगा भारत की बेटियां हर जगा पे कहीं कहीं अपना नाम रोशन कर लिए विज्ञान का खेतर अजिए ये इतने बड़े बड़े एचिवमेंट विज्ञान के आते हैं तो देखोगे दूसमें आदे से अधिक तो हमारी बेटियों ने कुछ ने कुछ पराकरम होता है विज्ञान के खेतर अब दसवी बारवी के रिजल देख लीजिए बेटों से ज़्यादा बेटियां जाजात लाती है पास होने वाले की संगी बेटियों की ज़्यादा होती है तो आज हर परिवार के लिए बेटी एक बहुत बड़ी एसेट बन गई है बहुत बड़ा परिवार की शक्ति बन गई है और यह बड़लाव अच्छा है यह बड़लाव जितना ज़्यादा होगा उतना अलाब होगा अब आप देखिए गुजरात से ही हैं जिन्नोंने सवाल पूछा है गुजरात में जैसे पंचायती राज बहुता है पचात प्रतिशत इलेक्टेड बहने है कानूनन बहुता है कि पचात प्रतिशत लेकिन एक्चुली चुनाओं के बाद सित यह बनती है कि चुनी हुई महिलाओं के संक्या 53%, 54%, 55% है एदे वो अपने रिजोर्ट सीट से तो जीती हैं लेकिन वो सामाने सीट से भी जीत करके 55 प्रतिशत तक कभी कभी जाता है और पूरुस 45 प्रतिशत भी आ जाते हैं इसका मतलब समाज का भी कि माताओं बेहनों पर विस्वाद बड़ा है तभी तो जाकर कि वो जन पतिनीदी बन कर क्या थे जब आज हम आजाती का अमुर्थ महोतो बना रहे हैं आज हिंदुस्तान की पार्लामेंट में सबसे ज़्यादा आज तक के कालखन की सबसे ज़्यादा विमेन एमपीज है और गाओं में भी देखा जा रहा है कि जो पड़ी लिखी बेटिया है उनको लोग ज़्यादा चुनना पसंद करते हैं भले वो पाँचवी हैं तो साथवी वाली बच्ची को बहन को चुना मैं जीतने के पसंद के साथ के सामने कोई ग्यारवी वाली है तो उसको पसंद करेंगे याने समाज मैं भी सिख्षा के प्रती सम्मान का भाव हर्च सरपन नज़रा रहे हैं आज आप एजुकेशन फिल्ड देख लीजिए शायद कभी तो पूरुसों की तरफ से मांगाने की संभावना है मैं किसको रास्ता नहीं दिखा रहा हूँ पुलिटिकल पाइटी वालों को लेकिन कभी कभी संभावना है कि पूरुस जुलूस निकालेगे कि टीचर में हमारा इतना परसंट आरक्षन दे करो क्योंकि जादातर टीचर हमारी माताएं बहने है उसी प्रकार से नर्सिंग में जादातर जो सेवा भाव मात्रु भाव होता है वो आद नर्सिंग के खेतर में भारत का गवरो बढ़ा रहा है भारत के नर्सिंग दुनिया में जहां जा रही है भारत के आन बान शान बढ़ा रही है इवन पुलिसिंग में पुलिसिंग के अंदर आज हमारी बेटियां बहुत बड़ी मात्रा में आ रही है अब तो हमने NCC में बेटियां कोई अंतर मत किजिए दोनों को समान अवसर दीजिए और मैं कहता हूँ शायद समान इंवेस्टमेंट से ही समान अवसर से ही अगर बेटा 19 करेगा तो बेटी 20 करेगी इन अवसर शर्थे प्रधान मंत्री जी बेटियां घर समाज राश्र की शोभा हैं उनकी आकांशाओं को आपकी प्रेणा से नई उडान मिली है आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, we are privileged and blessed to have received first hand insights and inspiration from you today Keeping in mind your valuable time, I now invite the two final questions Dumpala Pavitra Rao, a class 12 student from Kendra Vidyalay, sector 8, RK Puram, New Delhi is curious to know the answer to her question Pavitra Rao, kindly ask your question नमश्कार प्रधान मंत्री जी, मैं पुवित्रा राओ, केंद्रे विध्याले, sector 8, रामकृष्णपुरम, नई दिल्ली में बार्वी कक्षा की हूँ माननी प्रधान मंत्री जी, जैसा कि हमारा भारत और तरक्की करने के लिए अग्रसर है इसको कायम रखने के लिए हमारी नई पीडी को और क्या कदम उठाने होंगे आपके मार्देशन से भारत स्वच्टो हुआ ही है और आने वाली पीडी इसके पर्यावरन संडक्षन में और क्या योगदान दे क्रिप्या मार्देशन करे, दिन्यबार सर नई दिल्ली से ग्यारवी कक्षा के चात्र चैतन्य लेले अपने मन में उठने वाले इसी प्रकार के एक अन्य प्रश्ण का समाधान चाहते हैं चैतन्य क्रिप्या अपना प्रश्ण पूछिए प्रणाम, माननिय प्रधान देजी, मेरा नाम चैतन्य है, मैं कक्षा ग्यारवी का देवी विद्याले का चात्र हूँ मेरा आपसे प्रश्ण यह है कि हम अपने पर्यावरन को स्वच और भैतर कैसे बना सकते हैं धन्यवाद धन्यवाद चैतन्य Honorable Prime Minister Sir, the youth of India, just like Pavitra and Chaitanya, want to breathe in a clean and green India A dream close to your heart We all wish to know how to keep India and our environment pristine and perfect in every sense of the word We all look forward to your guidance, Sir वैसे यह परिश्ण पर चर्चा से जुड़ा विश्य तो नहीं है लेकिन जैसे परिश्ण के लिए अच्छा environment चाहिए है वैसे पृत्वी को भी अच्छा environment की ज़रुत होती है और हम लोग तो पृत्वी को मा मानने वाले लोग है मैं सबसे पहले तो आज मुझे अउसर दिया है तो मैं सारवजेनी की रूप से हमारे देश के बच्चों को बालक बाली काउंगा रदेश से धन्यवाद करना चाहता हूं और मैं अनुभव करता हूं कि मैं प्रधान मंत्री बनने के बाद पहली बार जब पंद्रा अगस को लाल के लिए से भाशन कर रहा था तो मेरे भाशन के बाद ज़्यादा ता लोगों ने सवालिया निशान लगा डाले थे कि ठीक है मोदी जी ने कहतो दिया लेकिन हो सकता है क्या और उसमें मैंने स्वच्चता की बाद कही थी थोड़ा ये भी अचरत था कि देश का प्रधान मंत्री ये तो जगा ऐसी है कि महाँ स्पेस की बात करनी चाहिए विदेश निजी की बात करनी चाहिए सइन्य शक्ती की बात करनी चाहिए ये आद्मी कैसा है स्वच्चता की बात कर रहा है कहियों का स्वच्चता की बात कर रहा है लेकिन जो भी आशंकाई व्यक्त की गई थी उन सब को गलत सिर्द करने का काम अगर किसी ने किया हो या स्वच्छता के मेरे भावना को चार चान लगाने का अगर किसी ने काम किया हो तो वो मेरे देश के बालक बालिकाओं ने किया स्वच्छता की इसी आत्रा में आज हम जहां भी पहुँचे हैं अगर उसकी मैं सबसे जादा क्रेडिट अगर किछू को देता हूँ तो मेरे देश के बालक बालिकाओं को देता हूँ मैंने इसे सेक्डो प्रसंग सुने हैं जहां 5-6 साल के बच्चों ने अपने दादा, दादी, नाना, नानी को टोका है दिन में दस बार कि इधर मत दालो मोदी जी ने मना किया है इधर मत फैको मोदी जी को अच्छा नहीं लगेगा ये बहुत बड़ी ताकत है और आप शायद उसी पीडी के होने के कारण आपने भी उसी भावना के साथ सवाल पूछा है मैं आपके सवाल का स्वागत करता हूँ ये बात सही है कि आज पुरा विश्व ग्लोबल गॉर्मिंग के कारण एन्वार्मेंट के कारण बहुत परिशान है और उसका मूल कारण है कि हमने अपने संसाधनों का मिश्यूज किया है हमारे पांस परमात्मा ने जो विवस्ताई दी है उसको हमने बरबाद कर दिया है अब हमारा दाई तो है अगर आज मैं पानी पी रहा हूँ या मेरा भागे में पानी है आज अगर मैं कहीं नदी देख पा रहा हूँ आज अगर मैं किसी पैड की छाया में खड़ा हूँ तो उसमें मेरा कोई कॉंट्रिबिशन नहीं है ये मेरे पुर्वजों ने मेरे लिए छोड़ा हुआ है जिस चीज को आज मैं उपभोग कर रहा हूँ वो मेरे पुर्वजों ने मेरे लिए दिया है क्या मेरे बात की पीड़ी को मुझे भी कुछ देना चेक नहीं देना चाहिए देना चेक नहीं देना चाहिए अगर मैं बचाऊंगा नहीं तो दूंगा क्या और इसलिए जैसे हमारे पुर्वजों ने हमें दिया उनका रण स्विकार करने के लिए और हमारी आगे की पीड़ी को देने के लिए जिम्मेवारी स्विकार करते हुए हमने अपना दाइत वर निभाना चाहिए ये हमारा कर्तब्य है अब ये कोई सरकारी कारकम से सफल नहीं होता है जैसे मान लीजे मैं कहता हूँ कि फिस सिंगल यूज प्लास्टिक इससे बचना चाहिए लेकिन हमारे ही परिवार में भाशन भी हम करते हो सिंगल यूज प्लास्टिक से बचना चाहिए लेकिन शादी का कार अगर हम किसी नहीं का आता है घरमत देखते है तो उस पर इस प्लास्टिक का बहुत सुन्दर रेपर करके आता है हम निकाल के दो के फैंक देते हैं अब ये हम जो सोचते हैं उसके विप्रीत है तो सहच स्वभाव कैसे बढ़े कम से कम मेरे परिवार में मैं सिंगल यूज प्लास्टिक बिल को हमारे घर में उप्योग नहीं करने दूँगा तो हमें एन्वारमेंट के लिए कुछ कुछ मदद कर रहे हैं और अगर देश के सभी बच्चे इस काम को करने लग जाए तो फिर आज जो हमारे आपने देखा होगा मैं गुजरात में पशु आरोगी मेले लगा रहा था जब मैं मुख में तुछ था और पशु आरोगी मेले लगाता तो आपको हैरानी होगी मैं गुजरात के अंदर पशुओं की दाथ की ट्रिट्मेंट, डेंचर ट्रिट्मेंट करवाता था पश्वोवों को मोती बिंदु होता है मोती बिंदु का काम करता था और कुछ पश्वोवों के अपरिशन करने पड़ते था तो मैं एक बार एक गायक दिखा उसके पेट में से कम से कम 40 केजी प्लास्टिक निकला था अब ये ये मानोता के विरुद्ध का काम है अगर ये हमारे अंदर संबेजना पैदा होती है कि मैं मुझे तो अच्छा लगता है चलो वे हलकी भूल की थेली है लेकर के जाना अच्छा लगता है और फिर फैंक देता हूँ हमें अब यूज एंद थो उस कल्चर से बचना पड़ेगा और हमें री यूज री साइकल और ये भारत में कोई नया पड़ नहीं है ये हमारे यां तो साथों से परिवार में यादत रही हुई है हम जितना जानदा संसाधनों का उप्योग करेंगे हम परियावरन को बरबात करेंगे हम जितने संसाधनों का अप्तिमम यूटिलाज़ेशन करेंगे हम परियावरन के रिक्षा आज देखिए हमारे electronic gadgets ये भी परियावरन के लिए एक संकर बनते जा रहे है आपने देखा होगा भारत सरकार ने अभी scrap policy निकाली हुई ताकि जो पुरानी गाडिया है जो प्रदूशन पैदा करती है उनको खत्म करो उसमें से भी कुछ कमाई करो नई गाड़ी लाओ उस दिशा में बहुत बड़ी मातरा में काम चलने वाला है उसी प्रकार से हम जानते है पानी का क्या महत्वा है पाउदे का क्या महत्वा है प्रकूति का क्या महत्वा है हम उसके प्रती सेंसिटिव है क्या और यह सहज स्वभाव बनाना चाहिए अगर यह स्वभाव बना आपने देखा हो का COP26 में मैंने एक विशे रखा था UK में conference हुई थी दुनिया के और मैंने कहा था उसमें कि lifestyle is a problem हमारी जो lifestyle है और इसलिए कहां कि mission life की आवशक्त ना है और मैंने mission life के लिए वहाँ शर्दताय किया था कि lifestyle for environment life, L.I.F.E मैं समझता हूँ कि हम भी अपने जीवन में बहुत छोटी आयू है चार मंजिला मकान है और हम भी lift में जाते हैं अरे हम कोशिश करें हम चड़ जाएंगे क्या है तो हमारा health भी कभी फाइदा होगा हमें environment को मतद करेंगे छोटी छोटी चीजे हम अपने जीवन में लाएंगे और इसलिए मैंने कहा था कि हमें दुनिया में P3 movement चलाने की ज़रूत है प्रो प्लैनेट पीपल प्रो प्लैनेट पीपल ये P3 movement उससे जादा से जादा लोग जुड़े और conscious रहकर कि इसको प्रयास करेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम चीजों को लाब करेंगे दूसरा हम आज जब देश आजहादी का अमृत महुसो मना रहा है आजहादी के 45 साल आज की जो पीडी है वो अपने जीवन की सबसे सफल पलों से गुजरती होगी तब देश शतादी मनाता होगा मतलब ये 25 साल आपकी जिंदगी का है आपके लिए है आपका योगदान इस 25 साल में क्या हो ताकि हमारा देश उस जगा पे पहुँचे हम गर्व के साथ देश की शताबदी आन बान शान के साथ दुनिया के सामने एक चहरा उंचा रख करके मना सके हमने अपने जीवन को उससे जोड़ना सके और उसका एक सिंपल सा मार्ग है कर्तव्य पर बल देना अगर मैं मेरे कर्तव्यों का पालन करता हूं मतलब कि मैं किसी के अधिकार की रक्षा करता हूं फिर कभी उसको अधिकार के लिए मांग करने लिए निकलना ही नहीं पड़ेगा अज समस्या ये हैं कि हम कर्तव्यों का पालन नहीं करते हैं इसलिए अधिकार के लिए उसको लड़ना पड़ता है हमारे देश में किसी को अपने अधिकारों के लिए लड़ना न पड़े ये हमारा कर्तवे हैं और उस कर्तवे क्या उपाए भी हमारा कर्तवियों का पालन है अगर हम कर्तवियों का पालन करते हैं हमारे लिए जिम्मेवारिया है उसको पूरा करते हैं आप देखिए हमारे देश ने पूरे दुनिया के लोग हमारे यहां तो इन चीजों की चर्चा करते हैं तो लोगों को डर लगता है कहीं मोदी के खाते में हो जाएगा मोदी का जेजेकार हो जाएगा इसलिए ज़रा संकोज करते हैं इसका जय जय कार करने में लेकिन जो हमारी यह वैक्सिनेशन हुआ है उसमें भी जब मैंने स्कूली बच्चों के लिए वैक्सिनेशन शुरू किया और जिस तेजी से हमारे देश में बच्चों ने दोड़ दोड़ करके वैक्सिन ले लिया यह अपने आप में बहुत बड़ी घटना है आप सबका वैक्सिनेशन हो गया है हाथ उपर करिए हाथ उपर करिए सबका वैक्सिनेशन हो गया अगर दुनिया के किसी देश में ऐसे सवाल को पूछने की हिम्मत नहीं कर सकता है हिंदुस्तान के बच्चों ने भी ये करके दिखाया है कि मतलब कि हमने अपना कर्टव्य का पालन किया ये कर्टव्य का पालन भारत की आनबान शान बढ़ाने का कारण बन गया है उसी प्रकार से हमारे देश को आगे बढ़ाना हो प्रकृति की रक्षा करनी हो परियावरण की रक्षा करनी हो तो मुझे पक्का विस्वास है कि हम अपने कर्टव्य को सज़गता रुपप अगर लगाएंगे काम करेंगे तो हम उच्छित प्रणाम प्राप्ता कर सकते हैं प्रधान मंत्री जी द्वारा परिक्षा पे चर्चा 2022 ने हमारे जैसे करोडों बच्चों शिक्षकों अभिभावकों की बेचैनी को उत्साह, उमंग एवं सफल्दा की ललक में बदल दिया हमके तग्य है, मानने प्रधान मंत्री जी, आपके स्वन्यम उद्बोधन के लिए हम अत्यांत आभारी हैं This brings us to the end of this splendid morning of inspiration and encouragement of moments that will forever stay edged in our reminiscences We express our heartfelt gratitude and thanks to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji for having spared his valuable time to be here with us and for inspiring us with his magnetic persona Thank you so much sir आप सब आपके एनाउंसर आजाए यहां सारे, सब को बुला लीगे को जीजर आजाए, को जीजर आजाए देखिए आज मैं सबसे पहले तो इनको बशाई देना चाहता हूँ इन सबने इतने बढ़िया तरीके से इन सारी चीजों को कंड़क किया है कहीं पर भी आत्म विश्वास की कमी नजर नहीं आई आपने भी बारीके से अबसुर किया होगा, मैं बराबर अबसुर करता था ऐसा सामर्ते यहां बेखते हुए हर एक में होगा, जो टीवी पर देखते होंगे उन में भी होगा और जो नहीं देखते होंगे उन में भी होगा जीवन में जो सवाल के दाइरे में नहीं है लेकिन मैं जरूर कहना चाहूँगा कि हम सच्पुश में जीवन में आनंद की अनुभूती करनी है तो अपने आपको एक quality दिख्सित करने का प्रयास करना चाहिए अगर उस वीधा को हम develop करेंगे तो आप हमेशा आनंदित रहेंगे और वो है गुणों के पुजारी बनना किसी में भी हम गुण देखते हैं quality देखते हैं तो हम उसके पुजारी बनते हैं उससे उसको तो ताकत मिलती हैं हमें ताकत मिलती हैं हमारा स्वभाव बन जाता है कि जहां भी देखें अच्छी चीजों को अबज़र करें कैसे अच्छा है वो अबसुर करें उसको हम स्विकार करने का प्रयास करें खुद को उसमें ढालने का प्रयास करें इनोवेट करने का प्रयास करें जोडने का प्रयास करें अगर हम इर्शय भाव पनपने देते हैं देखो यार यह तो मेरे से आगे हो गया देखो उसका कुरता तो मेरे से भी ज़्यादा अच्छा है देखे यार ये इसके तो परिवार में इतना अच्छा वातावरन है उसको तो कोई तकलीब ही नहीं है अगर यही competition मन में पड़ी रहती हैं तो हम दीरे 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 बहुत ही अपने आपको छोटा करते जाते हैं हम कभी बड़े नहीं बन सकते हैं हम औरों के सामर्थ को औरों की विशेस्ताओं को औरों की शक्तियों को जानने समझने का सामर्थ विक्सित करेंगे तो उन विशेस्ताओं को अपने में लाने का सामर्त है अपने आप विक्सित होना शुरू हो जाएगा और इसलिए मैं अपनी जिन्दगी में सफल होने के लिए आप सबसे आगरह करूंगा कि जीवन में जहां भी मौका मिले जो विशेस है जो अच्छा है जो सामर्तवान है उसके प्रति आपका झुकाव होना चाहिए उसको जानने का समझने का शुकार करने का बहुती उम्दा मन होना चाहिए कभी भी इर्शा का भावनी होगा कभी भी हमारे मनवे प्रतिशोद की भावना पैदा नहीं होगी हम एक बड़े आनंद और सुख की जिन्गी जी पाएंगे इसी एक अपेश्चा के साथ मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत अभिनेंदन करता हूँ कि मोदिय परिशा की चर्चा को करते है एक्जाम मैं तो ठीक है टीचर ने बहुत को समझा दिया होगा आपको लाब होता है कि नहीं होता है मुझे मालूम नहीं है मेरा लाब होता है मेरा लाब यह होता है जब मैं आपके बीच में आता हूँ तो मैं 50 साल छोटा हो जाता हूँ और मैं अपने आपको आपकी उमर से कुछ सीख करके ग्रोव करने की कोशिश करता हूँ यानि मैं मेरी पीडी नहीं बदलती है मैं आपके साथ जूणने के कारान हमेशा आपके मन को समझता हूँ मैं आपके आशा आकांचाओं को समझता हूँ मेरी जिन्दिकी को उसमें ढालने की कोशिश करता हूँ और इसलिए ये कारकम मुझे बढाने में काम आ रहा है मेरे सामर्दों को बढाने में काम आ रहा है और इसलिए इसलिए मैं आपके बीच आता हूँ मुझा आठ अपने को ढालने के लिए अपने को घड़ने के लिए खुद को कुछ सिखने के लिए आप सबने समय दिया इसलिए मैं आपका अभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद चाना वापता कहां से हो सब बरी ही जी आश्रिवास्ता सर्थ जी आश्रिवास्ता दीवां बरीजवास्ता ने नितल जेए नितल पत्मा अम्रोस्ता ले बाता umesलडेस्ता श्रु जाण सर्षे जवर अपता खुद कर दैजी जाइमास्ता सुलिए बात आहलो अफोरेक्जवास्ता